तो भाई देखिए, जैसा कि हम आपको बता दें, आप लोग का बोर्ड एग्जाम एक महीने बाद स्टार्ट हो जाएगा। तो वैसे में बहुत से स्टूडेंट परेशान है जो बार बार पूछ रहे हैं कि किस तरीके से हम बोर्ड के एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करें ताकि एक महीने बाद पढ़ने के बाद हमारा परसेंटेज 75, 80, 85 या फिर 90% आ जाए। अगर आप लोग भी किसी कारणवश अपनी पढ़ाई नहीं कर पाए हैं तो आप लोग बिल्कुल ही परेशान ना होइए, आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं। यकीनन मानिए 100% हम आपको टिप्स एंड ट्रिक्स देंगे जिसको अगर आप लोग फॉलो करते हैं तो एक महीने बाद जो आपका परसेंटेज है वो काफी ज्यादा हाई जाएगा, कम से कम 75% तो आपका आ ही जाएगा। तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट जरूर से देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग किस तरीके से बोर्ड के एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करना है, तो सबसे पहले आपको टाइम मैनेजमेंट, क्योंकि देखिए एक महीना 30 दिन आपके 30 दिन बाद आपका बोर्ड का एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो वैसे में आपके पास सिर्फ एक महीने है, तो आपको कम से कम टाइम मैनेजमेंट के हिसाब से पढ़ना है। डेली आपको 7 से 8 घंटा पढ़ना है, क्योंकि देखिए अगर अभी आप एक महीना मेहनत करके पढ़ लेंगे तो एक महीने बाद जो आप लोग का परसेंटेज क्राइटेरिया है 75 प्लस हो जाएगा, यानी कि आप 75% से ज्यादा ला देंगे। तो आप लोग को सबसे पहले टाइम मैनेजमेंट के हिसाब से चलना है। डेली आपको 7 से 8 घंटा पढ़ना है और आपको हर एक सब्जेक्ट पढ़ना है। अगर आप टेंथ में है तो 6 सब्जेक्ट है तो आप ट्राई कीजिए कि 6 सब्जेक्ट आप डेली पढ़िए। अगर आप ट्वेल्थ में है 5 सब्जेक्ट है तो पांचों सब्जेक्ट आप पढ़िए, यानी कि हर एक सब्जेक्ट को आपको आप लोगों को डेली पढ़ना है। 1 से 1.5 घंटा आप लोगों को डेली हर एक सब्जेक्ट को पढ़ना है और 1 से 2 घंटा डेली आपको रिवाइज करना है। जैसे कि मान लीजिए आपने आज 6 सब्जेक्ट पढ़ा या फिर 5 ही सब्जेक्ट आपने आज पढ़ा, तो 1 से 1.5 घंटा उसको रिवाइज कीजिए। जितने आपने क्वेश्चन को सॉल्व किया, जितने आपने आंसर याद किया, उसको आपको डेली 1 से 1.5 घंटा रिवाइज करना है और 7 से 8 घंटा आप लोग को डेली पढ़ना है। तो ऐसे आप 9 से 10 घंटा ट्राई कीजिए कि एक महीना दबा के आप पढ़िए, 100% आपका आप लोग का जो परसेंटेज क्राइटेरिया 75 प्लस का है वो पूरा हो जाएगा। उसके बाद से देखिए हम आपको बता दें, मार्केट में बहुत सारी क्वेश्चन बैंक मिलती है, जैसे कि आपका विद्या का हो गया, अवतार हो गया, बहुत से ऐसी क्वेश्चन बैंक मिलता है जिसको आप लोग को डेली पढ़ना है। ठीक है, अगर आप बुक के माध्यम से पढ़ेंगे तो बुक के अकॉर्डिंग आप पढ़ नहीं पाएंगे, क्योंकि देखिए आप लोगों के पास समय बहुत ही कम रह गया है, 30 दिन का टाइम आप लोगों के पास बच गया है। तो आप विद्या या फिर अवतार के थ्रू अगर आप पढ़ते हैं तो वो अच्छे तरीके से आपका परसेंटेज हाई हो जाएगा, क्योंकि देखिए उसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है ना वो सिर्फ दिया रहता है और ये बताया रहता है कि कौन सा क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है, किस सन में पूछा गया है। तो आप विद्या और अवतार के थ्रू पढ़िए। आपने जितने भी क्वेश्चंस को याद किया है वो आप लिखकर पढ़िए। ठीक है, कम से कम जैसे कि मान लीजिए आपने आज 10 क्वेश्चन को पढ़ा तो आप ट्राई कीजिए कि 10 क्वेश्चन को कम से कम 1 से 2 बार कॉपी में लिखिए। वैसे क्या होगा कि आपका हैंड राइटिंग जो है वो भी बेस्ट हो जाएगा और आप जिस क्वेश्चन को याद अच्छे से नहीं कर पाए हैं उस क्वेश्चन को लिखने के कम से कम 2 से 3 बार अगर आप लिखकर याद करते हैं तो वो क्वेश्चन आपके माइंड में हमेशा के लिए फिट हो जाएगा और आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिट होगा।
भाई देखिए, कोई भी एग्जाम हो, चाहे आपका बोर्ड का एग्जाम हो या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, उसमें अगर आप जितना ज्यादा प्रैक्टिस सेट लगाएंगे उतना आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा बेस्ट होगा। क्योंकि प्रैक्टिस सेट अगर आप लगाते हैं तो प्रैक्टिस सेट में ये पता चल जाता है कि कौन सा क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है और किस सन में पूछा गया है। इससे आपका माइंड भी डेवलप होगा और आपको पता भी चल जाएगा कि कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कौन सा क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम के लिए या फिर कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग, आप लोगों को प्रैक्टिस सेट लगाना है और कम से कम आप ट्राई कीजिए कि 10 साल का जो आपका प्रैक्टिस सेट है उसे आप लगाइए। प्रैक्टिस सेट जितना आप ज्यादा लगाएंगे उतना आप लोगों के लिए बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अगर आप पढ़ भी नहीं पाते हैं, अगर आप प्रैक्टिस सेट लगाते हैं तो उससे पता चलेगा कि कौन सा क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है। उसके बाद से आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को पढ़ना है। कम से कम वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अगर आप पढ़ेंगे तो चाहे टेंथ हो या फिर ट्वेल्थ हो, उसमें 5 से 7 नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है। तो आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डेली पढ़िए, विद्या या फिर अवतार के माध्यम से या फिर यूट्यूब के माध्यम से, कहीं से भी कैसे भी करके आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को पढ़ना है और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप रट के जाइए, ठीक है। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप रट के जाइए। इससे क्या होगा कि आप अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को रटे रहेंगे तो बोर्ड के एग्जाम में जब आपके पास एक क्वेश्चन और 4 ऑप्शंस आएंगे तो आपको पता चल जाएगा क्वेश्चन पढ़ने के बाद से कि हाँ, इस क्वेश्चन का आंसर ये हो सकता है। क्योंकि अगर आप रटे रहेंगे तो रटने के बाद से वो क्वेश्चन आप लोगों के लिए सही लगेगा। तो इस तरीके से अगर आप लोग पढ़ते हैं तो यकीनन मानिए एक महीने में आपका जो 75 प्लस क्राइटेरिया है परसेंटेज का वो 100% कंप्लीट हो जाएगा। आप 75, 80, 85 या फिर 90% भी ला सकते हैं अपने बोर्ड के एग्जाम के लिए। तो आपका कितना, अ, क्राइटेरिया आपको कंप्लीट करना है बोर्ड के एग्जामिनेशन के लिए, आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आ गया होगा। वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक कर कर जरूर से जाइएगा। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।